नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम जानेंगे Darbhanga के प्रसिद्ध महाराजा धीराज राजा कामेश्वर सिंह के गौरवशाली इतिहास के बारे में। Bihar का वह जिला अपने समृद्ध अतीत और प्रसिद्ध Darbhanga राजघराने के लिए भारत समेत विश्व में जाना जाता है। Darbhanga अपनी संस्कृति और शाब्दिक परंपराओं के लिए काफ़ी मशहूर है। यह शहर Bihar की सांस्कृतिक राजधानियों के रूप में जाना जाता है। इस शहर का इतिहास Ramayana और महाभारत के साथ जुड़ा हुआ है, जिसका जिक्र भारतीय पौराणिक महाकाव्यों में मिलता है। जब देश में रजवाड़ों का नाम लिया जाता है तो उसमें Darbhanga का नाम बड़े ही अदब के साथ लिया जाता है। ये रियासत Bihar के Mithila और बंगाल के कुछ इलाकों में कई किलोमीटर के दायरे तक फैला हुआ है। इस रियासत का मुख्यालय था Darbhanga शहर। ब्रिटिश इंडिया में इस रियासत का जलवा अंग्रेज भी मानते थे। इस रियासत के आखिरी राजा राजा कामेश्वर सिंह अपनी शान और शौकत के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते थे। इनसे प्रभावित होकर अंग्रेज ने इन्हें महाराजा धीराज की उपाधि दी थी। इतिहास के जानकार बताते हैं कि महाराजा कामेश्वर सिंह ने शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के साथ साथ परिवहन के क्षेत्र में कई काम किए थे। शिक्षा के लिए उन्होंने अपने किले के सटे इलाके में महाराजा कामेश्वर सिंह Darbhanga संस्कृत विश्वविद्यालय और वैदिक कॉलेज, नेत्रहीन स्कूल, मूक बधिर स्कूल समेत कई संस्थाओं की स्थापना की मदद की। इसके साथ ही उन्होंने राजधानी पटना और उत्तर प्रदेश के कई बड़े शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना में मदद की थी। इसके साथ ही शहर के गरीबों के रहने के लिए पुअर होम की स्थापना की थी। स्वास्थ्य सेवा में विस्तार के लिए कामेश्वर सिंह ने बड़ी पहल की। उन्होंने पिता रामेश्वर सिंह की ओर से स्थापित Darbhanga मेडिकल कॉलेज सह अस्पताल में परिवर्तित किया। Darbhanga में प्रस्तावित एम्स भी इसी जमीन पर बनाया जाएगा। राजा कामेश्वर सिंह ने रोजगार के लिए अशोक पेपर मिल, समस्तीपुर स्थित रामेश्वर जूट मिल, केवटी स्थित रैयाम चीन मिल, मधुबनी स्थित लोहटा चीन मिल, सकरी चीन मिल और सूत तैयार करने की कंपनी समेत कई संस्थाओं को स्थापना की। जानकारों की माने तो महाराजा कुल 36 कंपनियों को चलाते थे। इसके साथ ही उनके बावन कंपनियों में शेयर थे। इसके अलावा संचालित सभी कंपनियों के दफ्तर Darbhanga में ही स्थित थे। Darbhanga रोजगार का सबसे बड़ा केंद्र था। विदेश से भी लोग नौकरी करने के लिए Darbhanga आते थे। आज से 146 साल पहले Darbhanga महाराज कामेश्वर सिंह के जमाने में उनके किले के अंदर तक रेल लाइनें बिछी हुई थी। ट्रेनें आती थी और जाती थी। 1874 में Darbhanga के महाराजा लक्ष्मेश्वर सिंह ने तिरहुत रेलवे की शुरुआत की थी। उस समय उत्तर Bihar में भीषण अकाल पड़ा था। तब राहत कार्य के लिए समस्तीपुर से बाजितपुर से Darbhanga के लिए चल, पहली ट्रेन मालगाड़ी के रूप में चली थी।
महाराजा लक्ष्मेश्वर सिंह ने उत्तर बिहार में रेलवे लाइन बिछाने के लिए अपनी कंपनी बनाई और अंग्रेजों के साथ एक समझौता किया। इसके लिए अपनी जमीन तक उन्होंने तत्कालीन रेलवे कंपनी को मुफ्त में दे दी। उनकी कंपनी तिरहुत रेलवे में 1875 से लेकर 1912 तक बिहार में रेल की कई लाइनों बिछाई। इसके अलावा महाराजा ने अपने लिए पैलेस ऑन व्हील नाम से भी एक ट्रेन चलाई थी, जिसमें राजसी सुविधाएं मौजूद थी। इस ट्रेन में चांदी के मढ़ी, सीटें और पलंग थे। इसमें देश विदेश की कई हस्तियों ने Darbhanga तक का सफर तय किया था। देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, कई रियासतों के राजा महाराजा और अनेक अंग्रेजी अधिकारी शामिल थे। महात्मा गांधी को छोड़ भारत एवं विदेश के हर बड़ी हस्ती ने इस शाही ट्रेन का सफर का लुत्फ उठाया था। महात्मा गांधी थर्ड क्लास में ही सफर करते थे, तो उन्होंने इस शाही ट्रेन में ही उन्होंने तीसरे दर्जे में सफर किया था। Darbhanga के आखिरी महाराजा कामेश्वर सिंह सन उन्नीस सौ बासठ में निधन हो गया। वक्त के साथ Darbhanga महाराज के योगदान को भुला दिया गया था, लेकिन पिछले कुछ सालों से रेलवे ने Darbhanga महाराज की यादों और धरोहरों को संजोने में दिलचस्पी दिखाई है और रेल इंजन को लोहट चीनी मिल से लाकर फिर से Darbhanga रेलवे स्टेशन के बाहर लगाया गया है। उम्मीद है कि बिहार की आने वाली पीढ़ियां भी इस गौरवशाली इतिहास के बारे में जान सकेगी। बिहार से जुड़ी हुई और भी ताज़ा तरीन वीडियो के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।